रूस के एक होटल में एक टेवल लगी हुई है उसके उपर कुछ हिंदुस्तानी मज़़ूर बैटकर खाना खा रहे हैं वो सभी एक दूसरे से हशी मज़ा कर रहे थे तब ही उनमें से एक मज़़ूर की नजर दूसरी टेवल पर बैटी हुए एक वेहदी खूबसूरत रसियन लड़की के उपर जाती है और वे उसे देखकर बोलने लगता है कि अगर इस लड़की से मेरी साधी हो जाए तो मेरी गाओं में वावाही हो जाएगी इस बात को सुनकर सभी मज़़ूर हसने लगते हैं वे लोग समझ रहे थे कि इस लड़की की समझ में हिंदी नहीं आती होगी और इसी बज़े से वे हिंदी में इस बात को कहकर हसने लगते हैं दोस्तो इससे आगे क्या होता है और क्यों ये लोग वहाँ पर मजदूरी करने के लिए गए थे पूरी सच्चाई के बारे में जानने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें बिहार के एक छोटे से गाओं में एक परिवार रहा करता है जिस परिवार के अंदर एक लड़का है जिसका नाम है दीपू दीपू जो कि अभी छोटा ही है जादा बड़ा नहीं है दीपू के पिता का ना मुत्तम सिंग है उत्तम सिंग जो कि गाओं में मजदूरी किया करते हैं और मजदूरी करने के बाद अपने परिवार का बर्ण पोशन कर रहे हैं याने कि ज़्यादा रुपिया पैसा तो उनके पास नहीं है लेकिर इतना पैसा उसके पिता कमालिया करते हैं जिससे परिवार की गोजलवसर अच्छी तरह से हो जाती है एक फुस्तेनी घर है जिसमें वो लोग रहा करते हैं और इसी तरह से दीरे दीरे दीपू बड़ा होता है दीपू के पिता दीपू को अच्छी तरह से पढ़ा लेखा कर एक बड़ा आदमी बनाना चाते हैं तो इसी वज़े से वो उसके लिए और भी ज़्यादा मेहनत करते हैं और मेहनत करके उसकी पढ़ाय लेखाई को आगे बड़वाते हैं दीरे दीरे समय बीता और समय के साथ साथ दीपू की पढ़ाय लेखाई कम्प्लीट हो जाती है अब जैसे दीपू की पढ़ाय लखाई कम्प्लीट हुई थी तो उसके बाद माता पिता उससे आस करते हैं कि बेटा कहीं पर जाएगा और अच्छे से पैसे कमाएगा और परिवार के आर्थिक इस्तिती को मजबूत करेगा उसी आदार पर जो दीपू होता है वे गुजरात की एक कम्पनी में जाकर नोकरी करने लगता है क्योंकि उसने आइटिया की थी और आइटिया करने के बाद वे गुजरात की उस कम्पनी में काम करने लगा था काम करके वहाँ से पैसों को अपने माता पिता के पास बेज दिय वहींता है। कमपनी में काम करते हुए उसे एक साल हो गया था और इसे एक साल के दोरान उसने अंग्रेजी बोलनी अच्छी तरह से सीख ली थी। क्योंकि दोस्तों वही मसीने बनाया करती थी और उन मसीनों को वही विदेश में भी लगाने के लिए जाया करती थी। जब कभी वे विदेश में जाया करती तो मजदूर जो उसके साथ जाया करते थे उनको अंग्रेजी बोलनी अच्छी तरह से आनी चाहिए जाकि वह वहाँ के लोगों से अच्छी तरह से बाते कर सके तो दीपू का सपना भी यही था कि वह अच्छे से अंग्रेजी बोलना सी कि दिरे दिरे को समय और वितार को समय बाद जो देपु होता इसका नंबर भी विदेश जाने का आ जाता है, कंपनी के अंदर से एक मसीन रूज जानी थी और वहाँ पर साथ 6-7 मजदूर और वहाँ पर भेज दिये जाते हैं, वहाँ पर जाने के बाद दीपू अपने काम को मल लगा करने लगता है और वहाँ पर उन्हें लगबग 15-20 दिन तक काम करना था और उसके बाद वह वापस से इंडिया आ जाते तो कमपनी बालों ने उनके लिए एक होटल भी कर रखा था जिस होटल के अंदर जाकर वो खाना खाया करते थे दीरे-दीरे समय बीचता है और वहाँ पर जाये होए उसे 5 दिन हो गए थे और 5 दिन बाद दीपू और उसके साथी एक दिन होटल पर बैटकर खाना खा रहे थे और खाना खाते होए वह एक दूसरे से हसी मजाक कर रहे थे उसी होटल पर दूसरी बेंच पर एक रसियन लड़की बैटी हुई थी जो देखने में पेहदी खूबसूरत थी और दीपू की नजर जैसे उस लड़की पर पढ़ती है तो एकदम से उस हसी मजाक के बीच में अपने दोस्तों से कहने लगता है कि दोस्तों अगर इस लड़की से मेरी साधी हो जाए तो गाउं में मेरी वावाही हो जाएगी क्योंकि इसकी तरह की एक भी लड़की हमारे गाउं में नहीं है और अगर ये मेरी दुलन बनकर मेरे गाउं में जाएगी तो लोग मेरी वावाही करेंगे अब यह बात लड़की को भी सुन जाती है और यहाँ पर जो उसके दोस्त है वह इस बात को सुनकर हसने लगते हैं कहते कि हाँ हाँ सही कह रहा है अगर यहाँ से तो दुलन बना कर इसको ले गया तो गाउं में तेरी बड़ी ही वावाई होगी अब लड़की यह बात सुन लेती है और उसे हिंदी भी समझ में आया करती है लेकिन आभी वो उन लोगों को जाहिड नहीं होने देती कि उस पर हिंदी आया करती है और चुप चाप बिना किसी रेक्शन को दिये वहीं पर बैठी रहती है वे दीपू की तरफ देखती तो है दोबारा से मुझ दूसरी तरफ कर लेती है और हसने लगती है दीपू को यह सब कुछ देखाई नहीं दिया था तो वे सोचता है कि चलो इससे हिंदी नहीं आती है तो कोई भी देकत नहीं है उसके बाद वे लोगों आपस में एक दूसरे से और भी जादा मजा करते हैं औ उसे हिंदी आती है तो वे इंग्लिस में बात करती है तो दीपू से इंग्लिस में फटा फट बात करने लगता है और बातों यह बातों में लड़की दीपू से कह देती है कि तुम देखने में बड़ी अच्छे लगते हो और तुम बहुत ही जादा खूबसूरत हो और दीपू भी वहां से खाना खाने के बाद वापस अपनी कंपनी में आ जाता है। लेकिन दीपू के दमाग में और दीपू के आँखों के सामने उस लड़की का चेहरा बार बार आ रहा था और उसने जो बाते की थी वो बाते बार बार उसको सुनाई दे रही थी। दीरे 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 दी इसके बाद जैसे चटे दिन वो लोग होटल पे खाना खाने के लिए जाते हैं तो फिर से वो लड़की उन्हें वहीं पर बैठी हुई मिल जाती है अब इसके बाद दिपू जैसे उस लड़की को देखता है तो उससे रहा नहीं जाता और वे एकदम से उस लड़की के पास पहुँच जाता है और वहाँ जाने के बाद उससे इंगलिस में बाते करने लगता है और कहता है कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाता हूँ उसके बाद वह लड़की भी दीपू से दोस्ती करने के लिए त्यार हो जाती है और उसको अपना नमबर देती है इदर दीपू का नमबर उसने ले लिया था और इसके बाद दोनों की फोन पर बाते होने लगती हैं दीरे दीरे बाते होती है और बातों ही बातों में वह लड यानि कि एक सीधा सीधा इसारा था दीपू के लिए उस लड़की की तरफ से कि वो भी उसे पसंद किया करती है इसके बाद थोड़ी देर तक और बाते होती और बातों में दोनों एक दूसरे से अपने अपने प्यार का इजहार कर देते हैं अब दोनों के बीच में प्यार का अच्छे हैं और इस तरह से रहा करते हैं अब एक दिन सुबा सुबा दीपू उस रसियन लड़की के पास फोन करता है लेकिन उसका फोन कोई भी नहीं उठा पाता है इसके बाद दीपू थोड़ा सा परेशान हो जाता है और फिर वो सोचता है कि चलो कोई बात नहीं हो सकता है कुछ काम कर रही हो इसी वाया से मेरे phone को receive नहीं कर पाई हो फिर थोड़ी देवार फिर से phone करता है लेकिन इस बार भी उसका phone किसी नहीं उठाया था और इसी साथ बिताना चाहता था इसी बात को लेकर वो काफी ज़्यादा मायूस है उसके बाद बार बार ट्राइ करता है ट्राइ करते हो उसको साम हो जाती है और साम को एकदम से उसका फोन सुचोप हो जाता है और उसके बाद उस फोन को सुचोप बताया जाता है अब इसके बाद द दीपू उस लड़की से बात किया करता था तो दोनों ने एक दूसरे के साथ प्यार की कसमे खाई थी प्यार के वादे किये थे और उस लड़की ने कहा था कि मैं जिंद की बार तुम्हारे साथ रहूंगी लेकिन आज उसका फोन सुचो पा रहा है तो दीपू को लगता है कि हो सकता है कि ये लड़की मेरे साथ ऐसे ही मजाक कर रही हो तो इसके बाद दीपू भी उस लड़की के बारे में सोचना बंद कर देता है और दीरे दीरे उसका भी इंडिया जाने का समय हो जाता है अब इंडिया जाने का जब समय होता है तो एक बार फिर से दीपू उस पर कि चुटी ले लेता है कहता है कि साहब मुझे कुछ दिन की चुटी चाहिए मैं कुछ समय अपने परिवार के साथ बिताना चाहता हूं उसके बाद दीपु वहां से अपने परिवार के पास आ जाता है और वहीं पर रहने लगता है उसके परिवार वाले जब दीपु की हालत को देखते तो बड़ी परेशान होते हैं गाउं आने के बाद लगबग तीन दिन तक वो अपने आपको कमरे में बंद करता है और कमरे में बंद करने के बाद अचानक से इन सब चीजों से बाहर निकलने की कोज़ करता है क्योंकि जब उसके मावाप उसको इसालत में देखते हैं तो उसको बहुत समझाते हैं और इसी समझाने का फरक उसके दमाग पर पढ़ गया था और वह अपने आपको इन सभी चीजों से बाहर निकालने की कोज़ करता है तो वो अपने घर से बाहर आता और अपने दोस्तों से बाते करने लगता है बातों ही बातों में इस पूरी गटना को वो अपने दोस्तों को बताता है और कहता है कि या लड़की देखने में वाकिए खूबसूरत थी अब दीपू की इस बात को सुनकर उसके दोस्त उसका मजा कोड़ाया करते हैं कहते हैं कि तु तियार ऐसे ही कह रहा है बलत तुस से कोई रसियन लड़की क्यों बात करेगी इसके आवाज में सभी को विस्वास दिलाने की कोईच करता है दीरे दीरे समय बीता और समय के साथ साथ उसको अब इंडिया आये हुए पांच-छे दिन हो गए थे यानि कि गाओं में रहते रहते छे दिन उसको हो गए थे और तभी एक दिन अचानक साम को उस लड़की का फॉन दीपू के पास आता है अब जैसे फॉन रिंग करता और सामने उस लड़की का नंबर था तो मानो दीपू के खुशी का कोई ठिकाना नहीं था एकदम से वो फॉन को उठाता और फॉन उठाने के बाद उस लड़की से बात करने लगता है वह कहता है कि तुम कहां चली गई थी तुम्हें पता है मैंने कितनी ब फॉन देखा तो उसके अंदर तुम्हारी डेर सारी मिसकॉल थी लेकिन मेरा फॉन घर पर ही रह गया था और घर पर कोई भी नहीं था जो उस फॉन को देखकर मुझे बता सके कि फलाने वैक्ती का फॉन आ रहा है और मैं भी पूरी तरह से बेखुश थी अब इन सभी बात जो का हूँ वहाँ से मेरा काम कंप्लीट हो गया है और अब मैं इंडिया के अंदर ही रहूँगा अब साइध हम दोनों कभी ना मिल पाएं अब इस बात को वैं रसीन लड़की सुन लेती है और मन के अंदर ठान लेती है कि मैं दीपू से मिलकर रहूंगी अब वैं जालों से कह कर उस लड़के के बारे में बता कर वहां से इंडिया आने लगती है उस लड़के से मिलने के लिए कभी कभी में दीपू के पास फोन किया करती और फोन करने के बाद उससे उसके बारे में पूछा करती हाल चाल जाना करती लेकिन दीपू को यह नहीं बताती है कि मैं तुम से मिलने के लिए आ रही हूँ दीरे दीरे वे लड़की पूछते पूछते उसके डिस्टिक तक पहुंच जाती है डिस्टिक के बाद उसकी तैसिल में पहुंच जाती है और तैसिल के बाद उसके गाउं में पहुंच जाती है वहाँ पर वे दीपू के बारे में पूछती पूछती उसके घर तक भी पहुंच जाती है और जैसे ही उस लड़की को अपने घर के अंगन में देखता है दीपू तो एकदम से मानो उसकी खुसी का कोई ठेकाना ही नहीं हो उसको अपनी आखों पर विश्वास नहीं होता है लेकिन दोस्तों उस लड़की के पीछे जो लोगों के भीर खड़ी हुई थी उसे देखकर दीपू को विश्वास होता है कि यह लड़की सच में ही मुझसे मिलने आई है उस लड़की ने गाइड किया था एरपोर्ट से और उसी गाइड के साहरे वो यहां तक आप पहुची थी क्योंकि गाइड सभी लोगों से अच्छी तरह से रास्ता पूछा करता और पूछने के बाद वह उसे यहां तक ले आया था वह गाइड भी बिहार से ही था तो इसी वज़े से इस एडर्स को डूडने मुझे काफी ज़्यादा आसानी हुई थी इसके बाद वह लड़की वहां पर आ गई थी और वहां आने के बाद दीपू को एकदम अपने गले से लगा लेती है अब दीपू को एक रसियन लड़की ने गले से लगा रखा था और गाओं के सभी लोग वहां पर एकटा थे उन में से वो लोग भी थे जो कभी दीपू की बात पर विश्वास नहीं किया करते थे इतनी ही देर में दीपू के माता पिता भी वहां पर आ जाते हैं और वो जैसे अपने बेटे को एक विदेसी लड़की के गले लगे हुए देखते हैं तो उन लोगों भी इस बात का बड़ाई आश्चर्य होता है क्योंकि उन्हें पता तो था कुछ ऐसा हुआ है लेकिन इतनी डिटेल में नहीं पता था कि वो लड़की इसके पीछे पीछे यहां तक भी आ जाएगी उसके बाद सभी लोग घर के अंदर जाते हैं और घर के अंदर जाने के बाद वो लड़की दीपू के माता पिता से बात करती है अपनी और दीपू की साधी के बारे में दीपू उस लड़की से कहता है कि तुमने अपने माता पिता से बात की या नहीं की उसके बाद वह लड़की उसे बताती है कि हाँ मैंने अपने माता पिता से बात कर ली है और वो लोग हमारी साधी के लिए एगरी है इसके बाद दीपू और उस लड़की दोनों की साधी हो जाती है साधी होने के बाद दीपू और वो लड़की एक दूसरे के साथ हसी खुशी जीवन वैतीत करते हैं अब साधी होने के बाद वो हसी खुशी तो हैं लेकिन उनकी खुशी कितने दिन तक चल पाएगी वो लोग बिहार में रहेंगे या रसिया में रहेंगे इस चीज के बारे में आप कमेंट करके जरूर बताएं बागी दोस्तों वीडियो अच्छ लगा तो वीडियो को लाएक और चैनल को सस्काइब जरूर करें ताकि हमें थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिले आपके लिए इसे एच्छ एच्छ वीडियो बनाने के लिए इन कहानियों को सुनाने का उद्धिस किसी को परिशान करना बिल्कुल भी नहीं है यह कहानी आपको इसलिए सुना जाती है ताकि आप लोग इन कहानियों में से कुछ ना को सीख सको और अपने जीवन में उस चीज को एपलाई कर सको मिलते हैं किसी नेक्र वीडियों नाइट ओपक के साथ अब तक के लिए जै हिन जै वारत जै हिंदुस्तान